एलो दोस्तो जेडी इलेक्रोनिक्स और मोबेल में आपका स्वाग आते हैं आज हम बात करने वाले जो 4G और 5G स्मार्ट वह जाती है उसमें पास्वड केसे लगा दे सबसे फिले मेनू उपन कर लीजिए उसके बाद जो सेटिंग आता है उसको ओन कर लीजिए उसके बाद स् अपिल लगा नहीं मौन लिजिए में 1,2,3 ,4 लगा तो लगाने के बाद ऑके कर दीजैए वर उसको ओन कर दीजिए और आपका पास्वड लगा है देख लीजिए बेक आजिये मेजिए पास्वड आपका लगए रखन दीख लीज़ी ऌन टू दीफूर अगर यह password लगाने के बाद उसको चेंज करना हो फिर शेटिंग में आजाए शेटिंग में आने के बाद स्क्रोल करके नीचे आजाए नीचे आने के बाद जो password आता है उसमें आये और update password पर tape कर लीजे इसमें आपको जो पहले आपने जो पास्वर रखा था वो रख देना है 1,2,3,4 और रोक के देना है अब आपको जो नहीं रखना है वो फिर से आप बदल सकते हैं इसमें मैं लिजा मैं यहां पर सभी 0 रख देता हूँ और रोक के देना है और आपका पास्वर्ड चेंज हो गया फिर से बेक आजाए अब पास्वर्ड अगर आपको निकलना हो तो फिर से आप सेटिंग में आजाए सेटिंग में आने के बत स्क्रोल करके नीचा आजाए और पास्वर्ड में आजाए और जो ये close password है उसको off कर दीजिए और आपका जो password है उसको डाल कर इसको बन कर दीजिए और अब ये आपका password निकल गया है देखे Thank you